सब्सक्राइब करेंगे तो सब्सक्राइब करेंगे प्रॉपर नोट्स की पीडिएफ टेलिग्राम चानल पर अप्लोड कर दी जाएगी और यह दिखिए सिर्फ सोचिलोजी की ऑपिशनल पेपर में सब्सक्राइब करेंगे तो अभी हम कुछ पांचे साथ टॉपिक करते हैं और इसमें हम और क्या बैटर कर सकते हैं तो इसमें मुझे आप लोगो की एड्वाइजर सजेशन्स टाहिए होगी हम लोग आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो इस आपको डिफरेंट असपेक्ट में हल्प करने वाला है बिकॉज यहां पे मैं प्रॉपर कंटेंट लागे कंपाइल करके आप लोग के सामने चीजे प्रेजेंट कर रहे हूं तो बाकी अफ्टर वीडियो आप लोग bliss कोई भी सीजी स्टार्ट करने से पहलेए लोग को सुदि उच झानना बहुत पको जरूरि और रिस्पोंज जाता यह जरूरी हो जाता है पता करना की वह सीडियों के लिख लिए ह 돼 अल्दो मैंने टेलिग्राम पे पोल क्रिएट किया था दियरार ओनली आइगेस लिमिटेडी पोल है 25-30 अप्रॉक्स स्टूडेंट ने आई थिंग वोट किया है जिसमें से कुछ स्टूडेंट जो है मेजुरिटी फ्टूडेंट वाले हैं तो जो 20 स्टूडेंट देखने व तो वीडियो हेल्प कर रही है तो आप लोगे करमेंट बहुत जादा इंपॉर्टेंट है उसके बेसिस पर ही फुर्दर वीडियो रहेगी फुर्दर सीरीस कंटिनेशन में रहेगी वरना एक टाइम बाद लेवल के आता है कुछ वीडियो उसके यही मोटिवेशन है बहुत अवेर हो आप सबको यह बाते पता होती है तो तेट थेंग कि आपकी हल्प हो रही है आपको समझ में आरे हैं चीज़े वस बिगेस्ट मोटिवेशन वाइट कि आप लोग उसे शो भी करें रिफ्लेक्ट भी करें कमेंट में और येस इस नोट लाइक कि आपको सिर् टॉपिक इस बाउट सम्धिंग 12 एपरिल के आसपास का ये टॉपिक है क्या था यहां पर नो मोर मैनिल्स अन्यू प्लेज बाइट यूए इंडोनेशिया टेक्स एम एट आल मेल पैनल डिसकॉशन अब हमें समझ नहीं आया है कुछ खास कि यह पढ़के वही समझना हमारा मेन टास्क के है दिस इस रॉटर्ण बाई जो यह प्रटिकूलर हमारा आर्टिकल है पोईट्स पोगे हैं यह किस नई लिखा है यह लिखा है हमारा वेलरी जूलियान अब यह वेलरी जूल है यह कौन है यह यून की रेज्टेंट कोडिनेटर है यूनाफे नेशि leashन की ये निउस डिबेट्स देखियोंगी, आप लोग बहुत सी निउस में डिबेट्स देखते हो, डिसकॉशन हो रही है, पीपल आ डिसकॉसिंग और यहां पर हम थोड़ा इंटरनेशनल लेवल पर बात करें, नेशनल भी नहीं, अलग अलग कंट्री में, नेशनल लेवल पर य चाहिए, नहीं होने चाहिए, इसके अलावा आपके हेल्थ कंडिशन कैसी है, एकनॉमी का जो स्ट्रक्चर चल रहा है, वो कैसा चल रहा है, यह सब चीजों पर मल्टिपल डिसकॉशन is going on in the economy, और ऐसा नहीं है डिसकॉशन सिर्फ इंडिया में ही होती है, हर कंप्री में अ इससे हमें जेंडर स्टीडियो टाइपिंग जो है वो दिख रही है, और इस इस नॉट अल गुट, तो आपकी युनाइड़ नेशन के इंडोनेशिया वाला ग्रूप है, उन्होंने एक डिसीजन लिया, कि वेल टेक अ प्लेज, हम एक प्लेज ले रहे हैं, कि किसी पैनल में अगर female member, अगर women नहीं है, ठीक है, तो we will not take part in that panel, हम उस panel में पार्ट नहीं करेंगे, तो ये women के role को increase करने के लिए, more women inclusion को शो करता है, women empowerment को शो करता है, जेंडर पारिटी और जेंडर गाप को कम करने का जो concept है, ये हमें दिखता है यापर, ठीक है, तो आगे पढ़ ले बैटे हैं कोई हो सकता है health wise अच्छा हो कोई economic से relate करता हो कोई school का teacher कोई educator बैठा हो कोई political leader बैठा हो हर कोई अपनी अपनी field में अच्छे हो सकते है लेकिन panels में कुछ चीज तो missing है and वो missing चीज क्या है वो missing चीज है women तो UN की जो team है इंडोनेशिया की UN की जो team है इंडोनेशिया की उसने एक pledge ली है कि not to participate as a speaker या panel member की तरह participate नहीं करेंगे उस जगे पे जहां पे women नहीं है where there are no women ठीक है next year we'll talk about कि अब इसको end करने की बात क्यों की जा रही है यह जो manual है कि आपके panel में सिर्फ men है इसको end करने की ब कि उन्होंने कुछ पॉइंट बोले है कि there aren't many thing but कुछ पॉइंट उन्होंने बोला है कि हम मैं mention कर रही हूं यहापे what are the points कि venals don't represent diversity of our word हमारे word इतना diverse है बहुत सारे अलग अलग diversity multiple matter में diversity है तो even gender की बात करें तो जो men women की बात औरे है तो आप women section तो बिलकुल भी show ही नहीं कर रहे हो और आप deprive कर रहे हो from holistic holistic मतलब overall innovative and insightful perspective of the topic उस topic पे हमें कुछ नया idea जो एक woman के mind से या woman के perspective से निकल सकता था एक overall idea coverage नहीं मिल पा रहा है menals जो है ये tunnel vision की तरह है मतलब ये limit कर रहे है understanding of the topic tunnel देखते हो आप क्या है tunnel आपकी vision को limit कर देती है tunnel से बाहर आप नहीं देख पाते हो ना जब आप tunnel में travel कर रहे हो तो उस tunnel से बाहर की चीज़े नहीं दिख रहे हैं आपको बस आगे का पैसेस दिख रहे है you cannot look left and right left and right जो ह होता है वो पूरा cover होता है tunnel में तो आपकी उस topic की understanding को limit कर देती है सिर्फ men's का perspective उस topic पर क्या है वही निकल के आ रहा है आप देखो Corona pandemic की will talk तो Corona pandemic में हो सकता है women's ने भी बहुत suffering देखी हो suffering in the form of what suffering in the form की सब कोई घर पे है चो women's को थोड़ा बहुत time भी free मिलता था they are not getting that अब पूरे time member घर पे है burden of work burden of the domestic household work उन पे increase हो गया है ठीक है इसके अलावा हम बात करें तो domestic violence हो सकता है multiple तरीके से increase हो गई उन पे stress जो है वो increase हो गया होगा so यहां पे अगर आप Corona के discussion में अलग-अलग aspect या negative बाते जब जानने के लिए discussion कर रहे हो you are not involving the woman तो आपको ये वाला site जो है वो उतना detail में सामने निकल की नहीं आ पाएगा तो ये जो है problem रहता है next क्या है दे में lead to the incomplete conclusion simple सी बात है when you are not including the woman और आप सिर्फ men का perspective देख रहे हो तो आपके जो result आएंगे जो conclusion आएंगे वो incomplete रहेंगे वो properly complete नहीं होंगे next क्या है हमारे पास there is no topic on the earth that does not concern woman ऐसा कोई topic ही नहीं है जिससे woman का लेना देना नहीं है अब आप बोलो कि इस topic से woman का क्या लेना देना तो हम इसमें woman को include नहीं कर रहे है right so there is no topic in the earth जिससे woman का लेना देना नहीं है चाहिए वो education हो health हो कोई भी और conflict हो साफसपाई हो infrastructure कुछ भी चीज़े हो woman का हर topic से लेना देना है अब यह चीज़ शो करती है आपकी proper sexism and exclusion को कि आप woman को exclude कर रहे हो from a discussion of a particular topic जो उनके लिए भी मतलब उनसे भी बिलॉंग करते है और उनके लिए भी है तो यह gender stereotype का example है I hope stereotype आप सब को clear होगा stereotype मतलब basic pre assumption जो आप set कर लेते हो like pink is girlish color ठीक है और जो blue color है वो boys का color है मार्द को दर्द नहीं होता है लड़के रोते नहीं है ठीक है क्या लड़कियों की तरह रो रहे हो we'll give this kind of example लड़कियों क्या चूला चूका समाल रहे हो चूला चूके में लगे हो ठीक है तो यह सारी चीज़े mechanic क्यों बन रहे हो लड़कों रहे गाड़ी ठीक कर रहे हो अगर आप यह कोई vehicle ठीक कर रहे हो तो these all are the example of stereotype ठीक है तो इसमें क्या होता है commanding authority और superior expertise शो करता है यह चीच मेल्स की ठीक है कि मेल्स की authority है proper और वो अपनी proper superior expertise जो है वो शो कर रहे है next यहां पर क्या है कि youth activist जो है उनका एक proper अपना motto होता है क्या motto होता है nothing about us without us हमारे बारे में अगर कुछ भी करना है तो वो हमें include किये भी आप नहीं कर सकते आपको rules बनाने है youngsters के लिए आपको group बनाना है आपको एक political party बनानी है youngsters के लिए और आप उसमें ले लो leader जो young मतलब एक 50 plus वाले हैं ठीक है तो उसमें youth कैसे reflect करोगे youth से related problem और youth से related decision क्या होने चाहिए उसमें youth को include करना चाहिए तो similar चीच जो होती है वो women's related issue में apply होती है so nothing without women's without women's तो कुछ भी women's के लिए आपको अगर plan करना है तो वो without women नहीं हो सकता so taking this into consideration an online database for the women resource person has just been launched by leading INGO and HIWAS with support of embassies of Canada and Netherlands to bridge this gap this gap को cover up करने के लिए नीदरलान और Canada की embassies के साथ मिलके इस UNT coordinator group ने स्टीच को initiate लिया है एक pledge sign करी है कि we'll not participate in any search panel जिसमें women conclude नहीं किया जा रहा है so अगर पूचा जाए why this is happening so this is happening to empower the women this is happening to reduce the gender parity this is happening to reduce the gender gap this is happening to more inclusive approach को follow करते हुए चीजे हो रही है so you can make this point अब आपके पास इतना content पहुच चुका है अगर कुछ भी इस related questions पूचे जाएंगे so I hope gender को लेके कोई question पूचे gender equality whether be gender inequality whether be international level पर क्या steps जो है वो लिए जा रहे है for the gender equality तो यह सारी चीज़े आप cover up कर सकते हो I hope clear हुआ होगा यह topic अप वीडियो की length कितनी रहेगी that totally depend upon the topic topic हो सकता है कोई वीडियो दो मिनट की भी बने current affair की 2-4-5 मिनट में content खतम हो जाए और like इस वीडियो की तरह है length 10-11-15 मिनट की भी हो सकती है that totally depend on the topic so वाकी आप लोग comment करके बताएंगे like करेंगे video को maximum share करेंगे अपने और भी जितने groups है friends है जितने भी लोग का socialogy से कोई भी लेना देना है you will share this video with as many as people as you can and I'll wait for your comment so that I can make the changes or I can feel motivated for the videos so this is all for this video thank you for watching guys